Welcome welcome मेरे प्यारे प्यारे व्यूअर्स का उनके अपने चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। और आप सब लोगों को ईद बहुत बहुत मुबारक हो। ईद आ गई है तो बस आप लोगों का मुंह मीठा कराना तो बनता ही है। तो चलिए आज हम बना लेते हैं kimami seviyan. देखिए कितना बढ़िया टेक्सचर है, एक एक जो sevaiyan हैं वो खिली खिली बनी है। तो बस इसकी रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर लेती हूँ जल्दी से। और देखिए यहाँ मैंने क्या किया, एक पैन ले लिया, उसमें डेढ़ कप प्लस दो टेबलस्पून भर के मैंने पानी के डाल दिए हैं और एक कप मैंने इसके अंदर चीनी का डाल दिया है। इसको हम डिज़ोल्व होने तक घोल लेंगे और उसके बाद मैं इसके अंदर आधा टीस्पून इलायची पाउडर डाल रही हूँ। आप चाहें तो साबुत इलायची भी बीच में से तोड़ के डाल सकते हैं। और उसके बाद मैंने इसके अंदर केवड़ा वाटर ले लिया है, एक एक स्पून मैं इसके अंदर केवड़ा वाटर का डाल रही हूँ। आप चाहें तो आप रोज़ वाटर भी डाल सकते हैं। और थोड़ा सा यहाँ मैंने ऑरेंज फूड कलर लिया था, उसे दो टेबल स्पून पानी में मिक्स करके इसमें डाला है। आप डायरेक्ट भी डाल सकते हैं, पर आप फिर पानी थोड़ा सा एक टेबल स्पून के करीब और बढ़ा दें। और आप चाहें तो सैफरन का यूज़ भी कर सकते हैं। यहाँ मैंने क्या किया, एक पैन के अंदर असली घी डाला और उसमें मेरे ड्राई फ्रूट्स आप देख लीजिए, इसमें बादाम है, काजू है, अखरोट है, पीकन्स हैं, नारियल है और इसके अंदर किशमिश है। आप जो चाहें वो आप ड्राई फ्रूट्स लीजिए, उन्हें बारीक बारीक काटिए और उनको गोल्डन फ्राई कीजिए। अभी अगर नारियल आपके बड़े टुकड़े काट रहे हैं तो इसी टाइम डाल दीजिए, और जैसे मैं बुरादा है तो लास्ट में डाल दूँगी किशमिश और बुरादा, नहीं तो क्या होता है इनके ना जलने का डर रहता है। तो बस अब देखिए लास्ट में जब दो तीन मिनट हो चुके थे, मेरे जो नट्स थे वो फ्राई होने, उन्होंने कलर लेना शुरू कर दिया था, उसी टाइम मैंने इसके अंदर नारियल और किशमिश डाल दिया है। और बस इसको गोल्डन फ्राई करके और हम साइड में रख देंगे कि इनका क्रंच बना रहे। और बस उसके बाद हम आगे की रेसिपी करते हैं। उसके लिए हम क्या करेंगे, एक पैन के अंदर घी डालेंगे। घी मैं कहूँगी कि आप प्योर घी में ही बनाइए तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और ये वर्मिसली का पैकेट बहुत ईजिली मिल जाता है, इसे बनारसी सेवइयाँ भी कहा जाता है। वैसे तो ये रोस्टेड होती हैं, पर फिर भी इनको हल्का सा रोस्ट कर लीजिए तो इसके अंदर अरोमा इसकी बहुत अच्छी आती है। तो तीन से चार मिनट तक इसको रोस्ट कीजिए जब तक इसका हल्का कलर गोल्डन हो जाए। आप देखिए बहुत ओवर फ्राई मत कीजिए, नहीं तो वो जल जाएगी। और बस यहाँ पर इसके अंदर हम डाल देंगे जो हमने शुगर सिरप बना के रखा था ना, वो डाल देंगे। और बस इसको हल्के हाथ से मिला देंगे कि शुगर जो है, शुगर सिरप जो है सारी सेवियों को अच्छे से कोट कर ले। तो बस ये देखिए मैं यहाँ पर मिला रही हूँ। और बस उसके बाद जो हमने ड्राई फ्रूट्स फ्राई करके रखे थे वो हम इसके अंदर डाल देंगे। आप थोड़े से ज़रूर बचा लें क्योंकि आपको गार्निशिंग भी करनी है। तो यहाँ आप कितने भी डाल सकते हैं, कोई स्पेसिफिक रूल नहीं है। और इधर आप देखिए मैंने खोया बनाया है इसके लिए, इसकी रेसिपी मैं इंस्टेंट खोए की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। और नहीं तो आप क्या कीजिए, मिल्क पाउडर ले लीजिए, चार से पाँच टेबल स्पून वो भी डाल सकते हैं। चाहे आप खोया भी तोड़ के डाल सकते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। और पाँच मिनट के लिए इसको ढक दीजिए। तो देखिए जो आपका ये मिल्क पाउडर है ये बिल्कुल खोए की तरह लगने लगेगा।
इसको आप हल्के हाथ से खोल के चला लीजिए। बहुत हल्के स्पैचुला से चलाइए कि आपका जो मिल्क पाउडर है वो टूटे ना, तो ऐसा लगेगा कि आपने खोया ही तोड़ तोड़ के डाल दिया है। तो देखिए बिना खोए के ही क्या बढ़िया आपकी ये चीज़ आने वाली है। टेस्ट ये ऑप्शनल है बट इससे रिचनेस बढ़ जाती है। और बस उसके बाद 10 मिनट के लिए आप अपने पैन को बिल्कुल दम पर लगा दीजिए, बिल्कुल लो हीट के ऊपर। और 10 मिनट के बाद देखिए आ हा हा क्या हमारी kimami sewaiyaan बन के तैयार हुई हैं। एक एक कतरा अलग अलग, पानी का नामो निशान नहीं। और किचन तो ऐसे महक रही है कि जैसे हो मैं आपको क्या बोलूँ, मन करता है कि बस अभी मैं आप लोगों को सर्व करके गरम गरम खिलाऊँ और आपसे वाहवाही लूट लूँ। तो आप भी प्लीज़ इसको ज़रूर बनाइए। और देखिए यहाँ मैं इसको प्लेटिंग कर रही हूँ और इसमें ये जो मैं खोया डाल रही हूँ ना, ये वही खोया है जिसकी रेसिपी मैं आपको दे रही हूँ। और साथ में जो टूटी फ्रूटी देख रहे हैं ना आप, ये भी मैंने घर में ही बनाई है, तो इसकी रेसिपी भी मैं आपको दे दूँगी, आप ज़रूर देखिए। और साथ में थोड़ी सी गुलाब की पत्तियाँ मैंने डाल दी हैं, ड्राई थी, आपको फ्रेश मिले तो डालिए, उससे रंगत ही बदल जाएगी। और फिर थोड़ा सा इसके अंदर डाल दीजिए पिस्ता और देखिए क्या आपकी बढ़िया सी sevaiyan बन के तैयार हो गई हैं। चलो तो एक बार सबसे पूछते हैं कि हमारी kimami sewaiyaan कैसी बनी। हाँ सच में बताना क्या चीज़ लग रही है, कैसा लग रहा है?
बताओ कैसे? बहुत टेस्टी है।
मीठी है।
ओह माय गॉड, मीठी है, अरे वाह
सॉफ्ट भी है।
अरे वाह। मतलब जनरली क्या होता है, लोगों को ये प्रॉब्लम होती है कि जब वो बनाते हैं ना kimami sewiyan, तो उनकी ना देखो हमारा एक एक ये अलग है कि नहीं है, वो ना चिपक जाता है। पर ये इतनी परफेक्ट बनी है कि देखो मेरे घर में बिल्कुल एक एक मैं दिखाती हूँ, मनी का मुझे दिख रहा है बिल्कुल अलग अलग है सारा, है ना। तो ये चीज़ होनी चाहिए। आपके कुछ एक्सपर्ट कमेंट हैं जी, बोलिए कुछ।
बोलिए, बहुत बढ़िया, टेस्टी बनी, देखने से भी अच्छी लग
बहुत बढ़िया, बहुत टेस्टी बनी है, देखने से भी अच्छी लग रही है। ठीक है, हाँ तो पहले देखते हैं फिर ही खाते हैं ना, तो पहले आंखों को जो चीज़ अच्छी लगती है वही खाने में मज़ा आता है, है ना। इसी बात पे अगर हमारी रेसिपी पसंद आई है तो हमारे चैनल को
लाइक करें, शेयर करें,
सब्सक्राइब करें, कमेंट करें।
ओहो और बेल आइकन दबाएं, है ना।